So hey yo what's up guys welcome back to the channel everyone Rajasthan Royals के फैंस के लिए एक बहुत बहुत अच्छी खबर निकल कर आ रही है। लिटरली अगर आप Rajasthan Royals के फैन हो तो सबसे अच्छी खबर एट प्रेजेंट आपके लिए मैं निकाल कर लाया हूं। Liam Livingstone is fit, Liam Livingstone is playing the recent match और Liam Livingston यहां पर अवेलेबल रहने वाले हैं। Rajasthan Royals के फैंस आपके लिए ये बहुत बहुत बड़ी खबर है। मेरे को भी पता है Rajasthan Royals के लिए एक बहुत अच्छी खबर है। Liam Livingston यहां पर अवेलेबल रहने वाले हैं। यहां पर जॉस बटलर बाहर है, बेन स्टोक्स बाहर है, जोफ्रा आर्चर बाहर है। अब यहां पर अगर Liam Livingston भी बाहर हो जाते ना तो लिटरली Rajasthan Royals के फैंस का दिल टूट जाता। आपको बता दिया जाए, थोड़ा सा ओवरव्यू दूं तो रिसेंट वाला जो मैच था काउंटी चैंपियनशिप का, वहां पर Liam Livingston खेल रहे थे। वहां पर फील्डिंग करते हुए उनको चोट लगी थी, फील्डिंग करते हुए वो गिर गए थे, मतलब बाउंड्री सेव करते हुए वो गिर गए थे और वहां पर उनको इंजरी हुई थी। उतना मतलब ठीक है, उतना भी कुछ बुरा नहीं दिख रहा था फोटोज में, लेकिन स्टिल एक बहुत बड़ा कंसर्न था। अगर 100% Fit नहीं होते वो और अगर वो बाय चांस IPL से बाहर हो जाते तो Rajasthan Royals के लिए सबसे बड़ा झटका अब ये लग जाता, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं हुआ। Rajasthan Royals के फैंस आपके लिए निकाल कर ले आया हूं जो रिसेंट मैच चल रहा है अभी, रिसेंट मैच चल रहा है अभी Lancashire versus Warwickshire division one का यह काउंटी चैंपियनशिप का मैच चल रहा है और यहां पर Liam Livingston अपनी टीम से बैटिंग करने के लिए आ गए हैं। लिविंगस्टोन यहां पर बैटिंग कर रहे हैं। मोस्ट ग्रेटेस्ट न्यूज है ये, Liam Livingston is fit और वो 100% यहां पर IPL खेलने वाले हैं, 100% अवेलेबल रहने वाले हैं। आ, उनकी इंजरी है, मतलब उतनी आ, मतलब सीरियस नहीं थी वो इंजरी उतनी ज्यादा और वो आ, फिट हो चुके हैं, इसलिए यहां पर खेलने आए हैं। और अभी भी IPL में 15-20 दिन है, तो तब तक यहां पर Liam Livingston और ज्यादा फिट हो जाएंगे, पूरा फुली रिकवर हो जाएंगे और Liam Livingston यहां पर अवेलेबल रहने वाले हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो Liam Livingston क्या ही फॉर्म में चल रहे हैं। इंग्लैंड पाकिस्तान में अभी सेंचुरी मार के आ रहे हैं, द हंड्रेड में बहुत बहुत अच्छी फॉर्म में थी। द हंड्रेड में एक 90-92 रन की उन्होंने पारी भी खेली थी लगभग 200 के स्ट्राइक रेट से। तो Liam Livingstone is definitely in red hot form और Rajasthan Royals के लिए भले ही जोफ्रा आर्चर नहीं है, बेन स्टोक्स नहीं है, भले ही जॉस बटलर नहीं है, लेकिन Liam Livingston तो है और Liam Livingston कुछ तो कर ही सकते हैं। Liam Livingston नैया पार थोड़ी बहुत तो लगवा ही सकते हैं। So let's see Rajasthan Royals क्या करती है, Liam Livingston कैसा खेलते हैं, जो उनकी फॉर्म चल रही है वो तो बहुत बहुत ज्यादा अच्छी है, ड्रीम फॉर्म में चल रहे हैं। सो अब let's see, मेरी तरफ से आज की ये वीडियो थी। Rajasthan Royals के फैंस को अभी लेटेस्ट खबर देनी थी कि उनका player Liam Livingstone is fully fit और वो खेलने वाले हैं। सो बस मेरी तरफ से आज की ये वीडियो थी, अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कर देना। Bye bye, take care.